secrets of gods में मैं सिद्धार्थ ब्रह्मभट्ट आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि बजरंग बाण का पाठ करने से बड़े से बड़ी समस्या सुलझ सकती है। कलयुग के अंदर HANUMAN JI एकमात्र प्रत्यक्ष देवता माने जाते हैं। भगवान श्री रामचंद्र जी के वरदान के कारण वो आज भी धरती पे विराजमान है और उनका सिर्फ श्रद्धा से नाम लेने से आपकी बड़ी से बड़ी समस्या सुलझ सकती है। कोई भी घोर संकट हो, अगर सच्चे मन से आप HANUMAN JI को याद करोगे तो उसी क्षण आपकी वो बाधा टल जाएगी। इसके लिए ज़रूरी है कि आप HANUMAN JI का अनुग्रह प्राप्त करें और इसका सबसे सटीक साधन है बजरंग बाण का पाठ। बजरंग बाण के पाठ के जो कुछ उपाय हैं वो आज मैं आपको बताऊंगा। एक दो वीडियो बनाकर मैं बताऊंगा क्योंकि काफ़ी सारे उपाय हैं। अगर किसी भी व्यक्ति की विवाह में समस्या आ रही हो, विवाह में अड़चने आ रही हो, तो उसको कदली के वृक्ष के नीचे बैठकर बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए। जो मनुष्य कदली के वृक्ष या वन के अंदर बैठकर या वृक्ष के नीचे बैठकर बजरंग बाण का नियमित रूप से पाठ करता है, उसके विवाह में आने वाली सारी समस्या टल जाती है। अगर तलाक से जुड़ी हुई कोई समस्या हो, यानी कि शादी टूटने जा रही हो, तो भी ऐसा भयंकर से भयंकर योग भी टल जाता है। फिर अगर कोई मनुष्य ग्रह दोष से परेशान हो तो इसके लिए आप प्रातःकाल बजरंग बाण का पाठ करें। आप आटे का एक दीपक बनाएं, जो आटा हम गूंथते हैं उससे एक दीपक बनाएं और उसके अंदर लाल बत्ती जलाएं, यानी कि रुई को आप लाल कलर की कर दें, यानी कि लाल चंदन से। उसके बाद तेल का दीपक जला के आप बजरंग बाण का पाठ कीजिए कम से कम तीन बार। ऐसा करने से आपको बड़े से बड़े ग्रह दोष से उसी क्षण आपको छुटकारा मिलता है। फिर अगर शनि, राहु, केतु वो आपको परेशान कर रहे हो, उनकी दशा या महादशा चल रही हो या साढ़े साती चल रही हो, तो उसके लिए आपको किस तरह से बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए। आप उड़द के दाने लीजिए, जो बड़े दाने होते हैं, कम से कम इक्कीस से इक्यावन, उसको एक धागे से बांधकर एक माला बनाइए और उस माला को आप HANUMAN JI को अर्पित कर दीजिए। HANUMAN JI को अर्पित करने के बाद उस हर एक दाने को आप प्रसाद के रूप में बांट दीजिए और उसके बाद आपको तेल के, आपको तेल का दिया जलाना है और दिया जलाकर कम से कम तीन बार बजरंग बाण का पाठ करेंगे तो उसी क्षण आपको शनि, राहु या केतु की परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी। ये अचूक उपाय है। फिर अगर किसी मनुष्य के लिए जेल का योग बन रहा हो, यानी कि कारागार का योग बन रहा हो, या तो उसको ऐसी संभावनाएं दिख रही हो कि वो जेल में जाएगा, या तो किसी कोर्ट केस में उसको मुक्ति चाहिए, तो इसके लिए आपको किस तरह से बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए वो मैं आपको बताता हूं।
आप HANUMAN JI को, HANUMAN JI के मंदिर में जाए शनिवार या मंगलवार को, उनकी जो पूंछ होती है उसके ऊपर 11 सिंदूर के आप टीके लगाए और उसके बाद 11 दिए जलाए। जिस तरह से मैंने आपको बताया, आटे के अंदर आप तेल का दिया जलाए या चमेली के तेल का भी आप दिया जला सकते हैं। इसी तरह से 11 आप दिए जलाए लाल बत्ती से और उसके बाद 11 बार आप बजरंग बाण का पाठ करें। आप नहीं मानेंगे, लेकिन इससे सारे ये जो योग होते हैं, कारागार के योग, जेल में बंद होने की संभावना है, ये सब कुछ टल जाते हैं। अगर आप HANUMAN JI को 11 गुलाब चढ़ाते हो और उसके बाद इसी तरह से 11 आप दिए जलाते हो उनके सामने चमेली के तेल के, तो इससे आपकी अगर कोई कोर्ट केस चल रहा हो तो इससे भी आपकी जीत निश्चित होती है। ये सारे उपाय है, आप आजमा कर देखिए। बजरंग बाण के पाठ में अचूक शक्ति होती है जो आपकी हर रूप से सहायता करती है। धन्यवाद। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें, आप अपने कमेंट्स दीजिए। Thank you so much.